हाय एवरीवन, सो मैं हूँ Bhavna Batla from the Wheel Of Fortune 369 से आप सभी के टैरो कार्ड रीडर। आज हम चेकआउट करने वाले हैं कि कल देर रात तक आपके पर्सन आपको लेकर, आपके कनेक्शन को लेकर क्या कुछ है जो सोचते रहे, ठीक है। और साथ ही साथ हम आज अपना आउटकम और एक्शन, जैसे कि मैंने अपने लास्ट वीडियो में प्रॉमिस करा था कि हम नेक्स्ट वीडियो में आउटकम और एक्शन भी चेकआउट करेंगे, तो एट द एंड हम वो भी देखेंगे, ठीक है, कि कब ने-, अ, कब नेक्स्ट एक्शन आपके पर्सन का आएगा और क्या होगा आउटकम आपके इस रिलेशनशिप का, ठीक है। तो ये आज हम चेकआउट करने वाले हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आए जब भी मैं कोई न्यू वीडियो पोस्ट करती हूँ। आप चाहते हैं ना मैं आपके लिए और ऐसी वीडियोस लेकर आऊँ, तो लाइक भी करना है और कमेंट में thank you universe, thank you divine ज़रूर लिखें, ओके। ये एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, जितना पार्ट रेजोनेट होता है रखें, बाकी चीज़ों को इग्नोर कर सकते हैं। टाइमलेस है, कोई भी पर्सन मेल फीमेल इसे देख सकता है। ये स्पेसिफिकली नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन के लिए है, ओके। तो चलिए अब चेकआउट करते हैं कि आपके पर्सन कल देर रात तक आपको लेकर क्या कुछ है जो सोच रहे थे। Please divine universe, angels help करें मेरे व्यूअर्स को जानने में कि उनके पर्सन कल देर रात तक, हम्म, ओके, क्या कुछ है जो सोच रहे थे। इंटीग्रेशन, फाइन, देखते हैं, देखते हैं आपके पर्सन का देर रात तक आपको लेकर क्या कुछ है जो सोच रहे थे। Trust issues, fine, innocence, we are world, beautiful energy, guidance, bottom we have the energy of burden, ठीक है, ओके गाइस, अ, यहाँ पर सबसे पहले तो अगर मैं बताऊं तो जो ज़ोडिएक साइंस हैं वो है, अ, कैंसर, स्कॉर्पियन, पाइसेस, ठीक है, and Gemini, Libra and Aquarius, और साथ ही साथ टॉरस, वर्गो एंड कैप्रिकॉर्न भी है, ठीक है। तो ये सारे ज़ोडिएक आज इंपॉर्टेंट है, ये आपके आपके पर्सन के हो सकते हैं और अगर नहीं है तो भी ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करेगी, ओके। आगे अगर मैं लेकर चलूँ ना तो सबसे पहला ही कार्ड इंटीग्रेशन और ट्रस्ट का आउट करा है, यानी मे बी कल रात पूरी रात आपके पर्सन जो है आप, अ, आपके साथ बिताया हुआ ना हर पल कहीं वो याद कर रहे थे, ठीक है। मे बी मुझे ऐसा दिख रहा है जैसे उनको ये चीज़ बार-बार महसूस हो रही थी कि उन्होंने आपका भरोसा तोड़ा है, आपका ट्रस्ट उन्होंने ब्रेक करा है, ठीक है। और उन्हें ये चीज़ रियलाइज हो रही थी कि किसी को दुख देकर मैं कैसे खुश रह सकता हूँ, या मैं कैसे खुश रह सकती हूँ। तो वो वाली सिचुएशन कहीं ना कहीं उन्हें लग रहा था, उन्हें लग रहा था कि आप कितने मासूम हो, ठीक है, आपकी कोई गलती नहीं थी, लेकिन फिर भी आपने इतना कुछ सहा। वो ना आपकी जगह पर खुद को रख कर देख रहे थे कि अगर आपकी जगह पर वो खुद होते तो कितना तड़प रहे होते, कितना परेशान हो रहे होते, कितना कर्स कर रहे होते सामने वाले पर्सन को, ठीक है। तो वो एनर्जी कहीं ना कहीं उनकी कल रात को देखने को मिली, ठीक है, कि मेनली कल रात को वो जो है इन सारी बातों के बारे में सोच रहे थे कि कैसे उन्होंने आपका भरोसा तोड़ा। उन्हें ऐसे लग रहा है कि जो कुछ भी उनकी ज़िंदगी में गलत हो रहा है ना, जो कुछ भी उनकी ज़िंदगी में सही नहीं जा रहा, उसका स्पेसिफिक रीज़न सिर्फ यही है कि उन्होंने आपका भरोसा तोड़ा, आपका ट्रस्ट जो है ब्रेक करा, कोई मासूम दिल उन्होंने तोड़ा, ठीक है, और उसी वजह से वो इतना कुछ है जो झेल रहे हैं। ना ही उनके दिल में सुकून है, ना ही शांति है, बर्डन की एनर्जी उनकी स्पेसिफिकली नजर आ रही है, है ना। तो उन्हें ऐसा लग रहा है कि उनकी ज़िंदगी में सब कुछ चल ही इसलिए रहा है क्योंकि कहीं ना कहीं आप दुखी हो, आप परेशान हो उनकी वजह से, ठीक है। आ, और सिर्फ आप ही नहीं बल्कि वो भी बहुत ज़्यादा परेशान है इस चीज़ को लेकर कि उन्होंने इस पूरे रिश्ते में कोई एफर्ट नहीं डाला, कोई सपोर्ट नहीं करा, जहां वो आपको इवन सपोर्ट भी कर सकते थे। देखो, मैं ये चीज़ नहीं कह रही हूँ यहाँ पर कि आप सबके देखो रीजंस अलग हो सकते हैं, जितने लोग इस वीडियो को देख रहे हैं उन सबके रीजंस अलग हो सकते हैं सेपरेट होने के, उन सबके रीजंस अलग हो सकते हैं नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आने के, है ना। लेकिन यहाँ पर क्या सिचुएशन दिख रही है, लेकिन आपके पर्सन की जो एनर्जी है, ठीक है, आपके पर्सन जो है उन रीजंस को ही याद कर रहे हैं। एक पर्सन होता है वो अगर उनकी ज़िंदगी में सब कुछ बिखर जाए तो उनको समेटना समेटना कोशिश करता है, समेटने की कोशिश करता है, है ना। और आपके पर्सन की ज़िंदगी में जो सब कुछ बिखर चुका है, उनके रिश्ते खराब हो चुके हैं, सिर्फ आपसे ही नहीं, थर्ड पार्टी से भी, अगर आपकी ज़िंदगी में कोई थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस है, कोई रोमांटिक पार्टी है, तो इवन उनके साथ भी आपके पर्सन के रिश्ते खराब होते जा रहे हैं, ठीक है। और एक पर्सन होता है जिसकी ज़िंदगी में सब कुछ बिखर रहा हो ना, वो उनको समेटने की कोशिश कर रहा है, लेकिन आपके पर्सन की एनर्जी ऐसे दिख रही है कि वो बस सामने खड़े खड़े पछता रहे हैं कि सब कुछ खराब हो रहा है, सब कुछ खराब हो रहा है, ये पर्सन मुझसे दूर जा रहा है, मुझे अच्छा नहीं लग रहा कि ये पर्सन मुझसे दूर जा रहा है, ठीक है, मैं पर्सन से मैं बात नहीं कर पा रहा हूँ, मुझे रीयूनियन करना है, रिकन्सिलेशन करना है, लेकिन वो कोई एफर्ट ही नहीं डाल रहे हैं, ठीक है, वो कोई सपोर्ट ही नहीं करे। कहीं जगह थी जो वह आपको सपोर्ट कर सकते थे, आपका साथ दे सकते थे, लेकिन उन्होंने नहीं दिया आपका साथ, उन्होंने सपोर्ट नहीं करा, हिम्मत ही नहीं जुटा पा रहे हैं वो। मे बी मुझे ऐसे लग रहा है कि कई कल रात को कई बार उन्होंने आपको कॉल करा, कई बार आपको मैसेज करने की कोशिश करी, लेकिन कॉल करते कट, मैसेज पूरा टाइप करने के बाद उसे पूरा डिलीट कर दिया। तो वो वाली सिचुएशन मुझे आपके पर्सन की दिख रही है कि बहुत कुछ है उनके दिल में, बहुत कुछ है जो वो आपसे कहना चाहते हैं, आपको बताना चाहते हैं, अपनी फीलिंग्स वो आपके साथ शेयर करना चाहते हैं, लेकिन एट लास्ट क्या होता है वो नहीं कर पा रहे क्योंकि वो हिम्मत ही नहीं जुटा पा रहे हैं आपसे आकर बात करने की। अच्छा, यहाँ पर कई सिचुएशन में मुझे ये चीज़ भी दिख रही है कि जैसे आप लोगों ने अपने पर्सन को ब्लॉक कर दिया व्हाट्सएप पर, इंस्टा पर, सोशल साइट्स पर, मत करो ऐसे, ठीक है। उनको अनब्लॉक कर दो, आज ही अनब्लॉक कर दो, ठीक है। अगर आप चाहते हो ना वो आपसे कांटेक्ट करें तो वो ब्लॉकेजेस क्रिएट मत करो। देखो कितने ब्लॉकेजेस हैं जो यहाँ पर बनते जा रहे हैं आप लोगों के बीच में। चलिए देखते हैं कल शाम को आपके पर्सन आपको लेकर और कुछ क्या कुछ है जो सोच रहे थे। कार्ड्स देखो बिखर रहे हैं। I believe कि आप लोग ना जितने भी व्यूअर्स हैं आज जो देख रहे हैं, बहुत इम्पेशेंट हो, बहुत। आपको चाहिए कि आपका पर्सन आपको अभी मैसेज करे, अभी उनका कोई एक्शन देखना चाहते हो आप, अभी उनके कोई आउटकम देखना चाहते हो, लेकिन आपको वेट करना होगा। इतनी स्कैटर्ड एनर्जी में मत रहो। देखो फिर कार्ड्स, इतनी स्कैटर्ड एनर्जी में नहीं रहना, ठीक है। अपने आप को पॉजिटिव रखो। अगर आप अपने आप को पॉजिटिव रखोगे तो देखो devil card, here is a devil. अच्छा, queen of wand and temperance, दो कार्ड उठ कर आए हैं, ठीक है। अच्छा ओके, अभी मैं आपको बताती हूँ, पहले I just pick all the cards. Nine of pentacles, ठीक है, I am sorry, and four of pentacles. Bottom में देखते हैं judgement, see energy of judgement is also here, ठीक है। देखो यहाँ पर जो एनर्जी मुझे सबसे पहले ही उठकर आई है ना, वो एनर्जी ऑफ डेविल। यानी मे बी आपको ऐसा फील हो रहा है कि कोई थर्ड पार्टी इंटरफेरेंस है और वो थर्ड पार्टी ने आपके पर्सन को, ठीक है, फुल्ली कंट्रोल कर रखा है। कंट्रोल का साधन उन्होंने या तो Black Magic बना रखा है, ठीक है, या कोई स्पेल वर्क उन्होंने कर रखा है, जिस वजह से आपके पर्सन, ठीक है, टोटली ब्लाइंड होकर मे बी उस थर्ड पार्टी को देख रहे हैं। ये भी एक सिचुएशन यहाँ पर हो सकती है। अगर ये सिचुएशन आपके साथ रेजोनेट कर रही है, ठीक है, तो डेफिनेटली ये रीडिंग कहीं ना कहीं आपकी है। सेकेंडली और भी सिचुएशंस मैं बताऊंगी, सिर्फ एक यही सिचुएशन नहीं। दूसरी सिचुएशन है आपके पर्सन जो है बहुत ज़्यादा आजकल या तो ड्रिंक, स्मोकिंग बहुत ज़्यादा कर रहे हैं, डेविल की एनर्जी यहाँ पर देखने को मिली है।
ठीक है, तो ड्रिंकिंग स्मोकिंग की एनर्जी बहुत स्ट्रांग दिख रही है। ठीक है, थर्ड पार्टी उनको अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रखा है। मे बी थर्ड पार्टी ने शायद हो सकता है आ, कि आपके पर्सन को बहुत कोई लालच देकर अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रखा है। तो ये एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है। द Black Magic की एनर्जी भी है, ड्रिंकिंग स्मोकिंग की एनर्जी भी है। जो आपके साथ रेजोनेट करती है आप उसे रख सकते हो। ओके, यहाँ पर अगर मैं देखूँ ना कल शाम की एनर्जी, तो वो बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा आपको मिस करते हुए, ठीक है, बहुत आपने आप में ही बहुत बैलेंस बिठाते हुए दिख रहे हैं। ठीक है, उनको ऐसे लग रहा है, मैंने अभी कहा ना जैसे सब कुछ बिखर चुका है उनकी ज़िंदगी में। ठीक है, और वो बस बैठकर सोच रहे हैं कि सब कुछ मैं कैसे समेटूं अपने रिश्ते। वो ना कहीं ना कहीं मुझे कई सिचुएशन में ये भी दिख रहा है कि वो ना आपको छोड़ना चाहते हैं और थर्ड पार्टी को भी नहीं छोड़ना चाहते। दोनों ही सिचुएशन नेगेटिव हो रखी है। ठीक है, वो दोनों ही पर्सन को अपने पास रखना चाहते हैं और दोनों को दोनों ही परेशान हो रहे हो। जितना आप परेशान हो रहे हो ना, मे बी थर्ड पार्टी भी उस चीज़ों को लेकर उतना परेशान हो रही है। आपके पर्सन ऑलमोस्ट कल रात को भी शायद आपके बारे में ही सोच रहे थे। देखो, आप ही के ड्रीम्स देख रहे हैं, गॉड से आपसे रीयूनियन रिकंसिलेशन के बारे में ही <clears throat> कहीं ना कहीं सोच रहे थे। ठीक है, मे बी उनके पास सारी मटेरियलिस्टिक चीजें हैं, लेकिन फिर भी क्या नहीं है, सुकून नहीं है, बेचैनी नहीं है। क्लैरिटी ढूँढने की कोशिश तो करते हैं लेकिन आगे कोई स्टेप नहीं ले रहे हैं। वो एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है। चलिए देखते हैं, मैंने जैसे कहा था ना हम आउटकम भी चेक करेंगे, तो देखते हैं क्या है इस रिलेशनशिप का आउटकम। क्या आप वाकई में रीयूनियन रिकंसिलेशन आपका आपके पर्सन के साथ होगा, नहीं तो क्या बेसिकली आउटकम है आपके रिलेशनशिप का। पहला ही कार्ड क्लैरिफिकेशन, दूसरा कार्ड साइलेंस की energy, let's put our ego aside. ठीक है, बहुत ईगो है आपके पर्सन में। ठीक है, रिग्रेट, ठीक है, और साथ ही साथ energy of confusion and one more stalker. ये अभी उनकी एनर्जी मुझे दिखी है। बाकी और देखते हैं क्या आउटकम है आपके रिजल्ट क्या है, नेक्स्ट एक्शन क्या है। प्लीज डिवाइन एंजल्स बताएं मेरे व्यूअर्स को कि उनकी इस रिलेशनशिप की आउटकम और एक्शंस क्या हैं। टू ऑफ पेंटिकल्स, अभी I explain you. Okay, nine of swords, eight of pentacles, ठीक है, and four of cups, bottom knight of cups. ठीक है, देखो यहाँ पर सबसे पहले तो मुझे ये चीज दिख रही है कि जो आपका रिलेशनशिप है ना, ठीक है, बेसिकली एट लास्ट आपके पर्सन जो है वो रिग्रेट करेंगे। यहाँ पर भी एनर्जी देखूं तो ठीक है, आपके पर्सन एट लास्ट रिग्रेट करेंगे इस चीज को कि आप उनकी जिंदगी से दूर चले गए, ठीक है, और अपनी ईगो कहीं ना कहीं वो साइड में रखकर ये हम एट लास्ट आउटकम ढूंढ रहे हैं कि जब आप दोनों वापस कॉन्टैक्ट सिचुएशन में आओगे तब के लिए, ठीक है। मे बी आपके पर्सन तब रिग्रेट करेंगे, ठीक है, इस चीज़ों को लेकर कि उन्होंने आपको गलत बोला, गलत आ, कहा आपको, और आपको आकर क्लैरिफिकेशन देंगे अपने ईगो को साइड में रखकर, ठीक है। लेकिन ये सिचुएशन कब अराइज होगी? जब वो अपनी कंफ्यूजन से बाहर निकलेंगे। अभी तक वो कंफ्यूजन की स्टेट में रहे, ठीक है, अभी तक वो कंफ्यूजन की स्टेट में रहे, तो जब वो कंफ्यूजन की स्टेट से बाहर निकलेंगे तो वो आपको क्लैरिफिकेशन देने की सोचेंगे, तब अपना ईगो साइड में रखकर मे बी उनकी तरफ से ही आपको कोई कॉल या मैसेज आने के चांसेस हैं, ठीक है। अभी तक उनकी एनर्जी साइलेंस की है और सिर्फ स्टॉक कर रहे हैं आपको अभी दूर बैठे देख, ठीक है। उनको ऐसा लग रहा है कि आप क्या कर रहे हो, आपको इंस्टाग्राम पर देखना, आपको फेसबुक पर देखना, अभी तक वो सिर्फ साइलेंस की एनर्जी में है, ठीक है। और ये सिचुएशन आपको बहुत जल्दी, बहुत जल्दी, maybe within next nine weeks, ठीक है, maybe within next nine weeks कई लोगों के लिए हो सकता है, कई लोगों के लिए नाइन डेज भी हो सकता है कि nine days to nine weeks के अंदर आपको अपने पर्सन का कोई एक्शन देखने को मिल जाए, ठीक है। और ये तब उनके साथ होगा जब वो रात, तो अब ये सिंस ये भी देखो यहाँ पर भी नाइन ऑफ स्वॉर्ड्स की ही एनर्जी है, यानी मे बी आपका जो पर्सन है, ठीक है, वो रातों को परेशान होगा, ओवर थिंकिंग की सिचुएशन में है, ठीक है, तब जाकर कहीं उसको क्लैरिफिकेशन मिलेगी, वो कंफ्यूजन की स्टेट से वापस आएगा। तो उसका नेक्स्ट एक्शन जो आपको देखने को मिलेगा, ठीक है, अभी तक वो यहाँ पर भी साइलेंस की एनर्जी में और आपके बारे में ही सोचते हुए दिख रहे हैं, ठीक है, आपकी तरफ वो कप लेकर आना चाहते हैं। यहाँ पर भी एनर्जी देखो, ठीक है, आपकी तरफ ही वो कप लेकर आना चाह रहे हैं, है ना। तो यहाँ पर क्या एनर्जी दिख रही है कि आपके पर्सन अभी तक साइलेंस की एनर्जी में है, लेकिन कई लोगों के लिए नाइन डेज हो सकते हैं, तो कई लोगों के लिए नाइन वीक्स भी हो सकते हैं कि उनके पर्सन आएंगे, रिग्रेट कर कर उनको अपने आप उनको कॉल या मैसेज आपको उनका देखने को मिलेगा। मे बी ट्रैवल कर कर कहीं दूर से भी आपके पर्सन आ सकते हैं अगर आपका लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है तो, ठीक है। तो ये कहीं ना कहीं उनकी एनर्जी मुझे यहाँ पर दिख रही है, ये उनका आउटकम और एक्शन है। ओके, सो अब देखते हैं कि अगर आपके पर्सन आपको कुछ कह सकते हैं तो वो आपको क्या कहते हैं।
I feel ease when I am with you. वो बहुत कंफर्टेबल फील करते हैं जब वो आपके साथ होते हैं। I love touching you all over. उनको सिर्फ आपको फिजिकली टच करना, ठीक है, वो भी उनको बहुत अच्छा लगता है। जब उन्हें महसूस होता है ना कि आप उनके पास हो, आप उनसे कहीं दूर नहीं गए हो, ठीक है, तो तब जाकर कहीं उनको बहुत अच्छा महसूस होता है। तो ये कहीं ना कहीं उनके कल रात देर रात तक की एनर्जी है, ठीक है। अगर आपके साथ रेजोनेट करी तो डेफिनेटली लाइक करें, शेयर करें इसे अपने फ्रेंड्स के साथ। This is all for today. Thank you, bye bye.